कोई परेशानी परेशाइन नहीं यह भी पताया जा रहा है कि आप माँ बनने वाली ऐसा है ना सूतरों की माने तो यूपी में जिस तरीके से कानून विवस्था को बनाए रखने के लिए बुल्डोजर आक्शन हमने देखा था वो इस मामले में भी हो सकता है जो हमें प्रसाशन के सूतर बता रहे हैं कि इस पूरे प्रकरन पे बुल्डोजर आक्शन हो सकता है और जो हो रहा है अभी exclusive मापको एक और कड़ी से मिलाते हैं सना हमारे साथ हैं यह साजित की पत्नी हैं जिसके बारे में साजित ने कहा था कि वो उनकी इलाज के लिए उनकी प्रेगनेंसी के लिए पांच अजार रुपे लेने के लिए उनके घर पे जा रहा है वो पत्नी में सामने बिल्कुल मौजूद हैं बिल्कुल फिट हैं किसी तरह की कोई बिमारी नहीं है कोई परेशानी नहीं है और इनी सना का नाम लेकर साजित जो है वो घर के अंदर गया था और इनी की जो प्रिगनेंसी है इनकी जो बिमारी है उनको लेकर 5000 रुपे की डिमांड की थी इन कि बिमारी का बहाना ले कर वो गया और 5000 रुपke क्या पता आपको इस को कोई जानकारी नहीं है कब बात हुई ती आपकी साजित से आख दन पहले और आपको लो यहाँ कने अ हजके सके दिन पीछले सपता क्या बोला था साजित क्या बोला था इसी पूछ रहे थे खर सल ला खाना खाल यह ठीक हो बस अब कोई बात नहीं उसके बाद कोई बात नहीं कोई आप यहां अपने माईके में कब आई हैं हॉए पन्दरा दिन पहले आप साजित के साथ घर पे ती कभी उस दारान इन दोनों बच्चों का जिकरी अष тебя हो यह परीवार का जिकर अश्या संगीता व्यू Tammy को धूसर पैसे को लेकर कोई तंगी वंग घर परिवाद ठीक चल रहा था पैसे वो कमा रहा था साजिद अपनी दुकान थी या किराय पर और दोनों भाई काम करते थे साजिद जावेद या कोई और भी था कभी कुछ नहीं कि अपको कभी लगा कि आपके पती इस तरीके से किसी बच्चे को मार सकते हैं कभी नहीं कि साजिद का इंकाउंटर हो गया आपको लगता है कि सही हुआ जैसा उसने किया इस तरीके बिल्कुल इन्हीं के बात को लेकर सना को लेकर लगातार साजिद जो है वो गुम्रा करने की कोशिश कर रहा था सना को बीच में ला रहा था लेकिन सना तो यहां है अपने घर पे 15 दिन से अपनी मां के घर पे हैं बिलकुल fit and fine है, बिलकुल अच्छी है, स्वस्थ है, एकदम खड़ी है और कह रही हैं कि इनको तो पता ही नहीं है कुछ तो आखिर वो क्या कारण था कि बार बार साजित जो है वो सना को इस पूरे मामले में खसीट रहा था यानि कि ये तो बिलकुल साफ है कि जो बात अपनी पत्नी को लेकर साजित कह रहा था वो टाइमस नौना भारत के कैमरे पे एक्स्पोज हो चुकी है कि इस किसी भी तरीके से सना बिमार नहीं है नहीं सना मा बनने वाली है यानि कि जो भी बात साजित कह रहा था जन बातों को लेकर वो घर पे गया था, ये सारे बात तत्यात्मक रूप से बिलकुल गलत है, इनका वास्तविक्ता से कोई भी सम्मंद नहीं है, तो आखिर वो क्या कारण है, अब ये बहुत एहम हो गया है जानना, सना कभी जावेद के बारे में आपको कुछ पता हो या रहती थी, तो जावेद आता था जाता था उसका व्यवहार कैसा था, जावेद का, जैस रहते थे, वैस भाई ये अपने दोन जनी रहते थे, सला से, कोई बात नहीं थी, कोई दोनों भाई में लड़ाई बगर कुछ ना, कभी दोनों भाई ने कोशिश की हो, आगे काम को बढ़ाने की है, पैसे को लें देंके बाद, कुछ ना, कुछ भी नहीं, कभी आपको ऐसा लगा हो कि इनके मन में कुछ गलत चल रहा है, या मार पीट के लिए, कभी कुछ नहीं लगा, घर में इनका नेचर कैसा था, आपके प्रती, मतलब मारते थे, पीट थे या कभी और इनकी दोस्ती किन लोगों के साथ में थी, जह मैं क्या पता है, और कोई बातचीत जो आप बता सके हमें, ना, कोई बात नहीं थी, और कोई बात नहीं थी, कितने साल पहले आपकी शादी होई थी, चार साल पहले होई थी, आपकी शादी को हो गये हैं, कोई ऐसे रिष् और कोई नहीं रहता है जावेद की बुआ या कोई नहीं रहता है और कहीं जो ऐसा जगह जहां जावेद जाता हो या जा सकता हो या साजित जाता था पहले और कभी आपसे उची आवाज में बाचीत की हो या कभी नहीं बिल्कुल नहीं देखिए यह सना है उनकी पत्नी है और यह बता रही है कि भाई वो तो जाता नहीं था बाचीत नहीं होती थी परिवार एक साथ रहता था शादी के चार साल हो गए थे फिर आखिर वो क्या वज कि ऐसे हैं जो एक दूसरे से इंटर कनेक्टेड हैं क्योंकि देखिए जब हमने बच्चों से बाचीत की थी जो बच्चा उस पूरे वारदात में बच गया था जो जान बचा के भागा था उनकी दादी से बात की थी उसमें यह पता चला कि जो च्छत है च्छत के ऊपर च इस पर शराब की बोतल मिली थी तो सबस्कार रहे हैं जो उनकी पत्नी है कि आज तक उन्होंने कभी शराब नहीं पी सिर्फ का कहते थे तो आखिर साजद उस दिन यानि कि कल शराब लेकर छट पे क्या करने गया था दूसरा थियोरी जो 5000 रुपे को लेकर बार बार जो परिवार बता रहा है कि अपनी पत्नी की बिमारी को लेकर पैसे मांगने पहुचा था तो पत्नी तो fit and fine हमारे सामने खड़ी है तो आखिर वो पहुचा क्यों पहला सवाल है और दूसरा की 5000 रुपे उसने मांगे क्यों तीसरा सवाल है जो थियोरी निकल के सामने आ रही है कि क्या इसके अंदर किसी तंत्र विद्या या कोई और चीज जो है वो involved है इससे पुलिस अभी नकार नहीं रही है पुलिस कह रही है कि उनकी जात जारी है और जब तक जावेद नहीं मिलता है तब तक जो है उस थियोरी के उपर पूरे तरीके से नकार पाना मुश्किल है हलाकि सना कह रही है कि ऐसा कुछ भी नहीं था कभी उन्होंने सुना नहीं, इसके बारे में नहीं, उनको किसी ने इस बारे में बताया है, लेकिन आठ दिनों से उनकी फोन पे बात भी नहीं हुई थी, पंदरा दिन से ये घर हैं, तो क्या इन पंदरा दिनों के दर्मयान साजिद ने कुछ ऐसा प्लान किया, जब सना यहा होती है तो ऐसे में जब तक जावेद नहीं मिलता है तब तक जो जाच है वह घुमती हुई नजर आएगी और जब जावेद मिलेगा जब जावेद से पूछता जोगी उसके बाद ही इस पूरे मामले की जो पड़ते हैं वह खुलती हुए नजर आएंगी सना कोई आपके और साजित के कोई बच्चे भी है अभी नबच्चे नहीं है एक भी नहीं